So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में बात होगी H F C L H S C L के बारे में, साथ ही बात करेंगे यहाँ पर TATA MOTORS के बारे में, काफ़ी बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है, और फिर देखेंगे एक Dividend शेयर को जो यहाँ पर 150% का Dividend आपको देने वाला है। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल आपके लिए होने वाला है। सो TATA MOTORS में काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, उससे पहले देख लेते हैं लास्ट ट्रेडिंग सीजन किस लेवल पे शेयर ने क्लोजिंग दी है। यहाँ पर अगर देखें थ्री हंड्रेड एंड एटी एट रुपीज़ के अराउंड शेयर यहाँ पर हमें क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। पॉजिटिव रिटर्न्स के साथ क्लोजिंग मिली है। दो रुपये दस पैसे तक एक अच्छी ग्रोथ हमें इस शेयर में देखने को मिली 0.54% के हिसाब से। और गाइस यहाँ पर एक ग्रोथ और बढ़ सकती है क्योंकि काफ़ी बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आ रही है। यहाँ पर अगर देखें Tata Motors to acquire Ford India's Gujarat plant. तो गाइस यहाँ पर देखा जाए जो फोर्ड है, फोर्ड इंडिया, उनका यहाँ पर गुजरात में एक प्लांट है, उसे TATA MOTORS खरीदने वाला है। ये न्यूज़ काफ़ी पहले से ही यहाँ पर आ रही है, बट यहाँ पर अगर देखें तो ये खरीदारी यहाँ पर कंफर्म होने वाली है 10 तारीख के आसपास, 10 जनवरी के आसपास ये खरीदारी हो सकती है, ऐसी यहाँ पर न्यूज़ आ रही है। और बिल्कुल यहाँ पर पैसा चुकाया जाएगा 725.7 करोड़, तो बिल्कुल ये एक बड़ी खबर है। पूरी बिल्डिंग को ख़रीदने वाले हैं, जो मशीन, मशीन्स है, व्हीकल्स मैन्युफैक्चरिंग जो मशीनरी होती है उसे खरीदेंगे एम्प्लॉयज़ के साथ। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर, अ, कुछ नहीं बदलने वाला, बस यहाँ पर पहले फोर्ड इंडिया, अ, फोर्ड की थी, अब ये टाटा खरीदने वाला है। सो गाइस यहाँ पर ये एक बड़ी न्यूज़ है और इसका इम्पैक्ट पड़ेगा स्टॉक के ऊपर, इसका इम्पैक्ट पड़ेगा और शेयर में हमें एक बड़ी उछाल देखने को मिल सकती है। सो गाइस बढ़ते हैं आगे, अब बात करेंगे हमारे Dividend पेइंग स्टॉक के बारे में। सो गाइस जो हमारा Dividend पेइंग स्टॉक है वो यहाँ पर दे रहा है पंद्रह रुपये का Dividend. इस साल का दूसरा Dividend है, कल साल बदल जाएगा। और यहाँ पर अगर देखें तो 2022 का ये दूसरा Dividend है, पहले 11 मार्च को दिया था, अब ये 3 जनवरी 2023 को देगा। बट गाइस यही अगर देखें अनाउंसमेंट तो इसी साल हुई है, तो बिल्कुल यहाँ पर जनवरी की शुरुआत Dividend से कर रहा है ये शेयर। और यहाँ पर हर साल Dividend आपको मिलता ही है, पंद्रह रुपये पर इक्विटी शेयर Dividend मिलेगा, यानी यहाँ पर अगर देखें परसेंटेज में तो 150% का ही Dividend है। सो उस कंपनी का नाम आपको पता है, श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड, बेहतरीन शेयर्स में से एक है। यहाँ पर, अ, देखिए बड़े एक बड़ा फर्म है, उन्होंने सत्रह सौ रुपये तक का टारगेट इसमें दिया है, तो बिल्कुल यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी भी है आपके पास। और स्टॉक अगर देखें क्लोजिंग इसने दी है one thousand three hundred and eighty one rupees के अराउंड। वही अगर देखें स्टॉक ने ग्रोथ भी बताई है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ रही है, sixty eight point seventy five rupees तक शेयर में एक मोमेंटम आया है फाइव पॉइंट ट्वेंटी फोर परसेंट के हिसाब से।
So guys TATA Motors, Shriram finance जो हमारे इंपॉर्टेंट शेयर्स थे, बोनस शेयर जो यहाँ पर Dividend शेयर था उसको भी हमने डिस्कस कर लिया। अब बात करेंगे H F C L, H S C L के बारे में। बिल्कुल इन शेयर्स के कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं जिन जो जानना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो करते वीडियो को आगे कंटिन्यू करेंगे एच एफ सी एल के साथ। सो गाइस HFCL बिल्कुल बेहतरीन शेयर्स में से एक है। यहाँ पर स्टॉक को अगर आप देखोगे 73.50 रुपीज़ के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया था लास्ट ट्रेडिंग सीजन। एक गिरावट के साथ क्लोजिंग दी है, बट ज़्यादा नहीं। स्टॉक गिरा है 0.068% के हिसाब से, ज़्यादा गिरावट ये नहीं है। बट वही अगर देखें पिछले कुछ दिनों से एक अच्छी बढ़त भी ये शेयर बता रहा है। यहाँ पर अगर देखें तो एक अच्छी ग्रोथ स्टॉक ने बताई है। और यहाँ पर गाइस अगर देखा जाए 73.50 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। यहाँ पर 5.60 रुपीज़ के अराउंड की एक ग्रोथ है 8.25% के हिसाब से। बिल्कुल एक अच्छी बढ़त देखने को मिली। और लास्ट सिक्स मंथ की भी अगर बात की जाए, लास्ट सिक्स मंथ की भी अगर बात की जाए 18.30 रुपीज़ के अराउंड शेयर बढ़ा है। यहाँ पर हल्का सा अभी गिरावट है, बड़ी रिकवरी की ओर जा रहा है गाइस। 33.15 रुपीज़ के अराउंड का यहाँ पर एक अच्छा रिटर्न इन शेयर ने दिया है। अब बात करेंगे इसके कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स की। तो यहाँ पर आप अगर देखोगे तो एच एफ सी एल में कुछ इस तरीके का पैटर्न है। स्टॉक यहाँ से सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पर भी सपोर्ट लिया और यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। सो गाइस यहाँ पर अगर ब्रेकडाउन आता है, इस पर्टिकुलर लेवल पे अगर ब्रेकडाउन आता है तो फॉल कंफर्म है। बट अगर वही अगर सपोर्ट ले लेता है तो एक तेज़ी भी यहाँ पर आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर अगर ट्रेड लाइन बना दे, हम यहाँ पर अगर ट्रेड लाइन बना दे तो बिल्कुल यहाँ पर कुछ इस तरीके के पैटर्न बन सकते हैं। ब्रेकआउट अगर ऊपर की ओर मिलता है शानदार बढ़त आएगी, सपोर्ट कंफर्म होना चाहिए। बट अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो बिल्कुल एक फॉल आ सकता है, क्लियरली फॉल देखने को मिलेगा। बड़े टाइम फ्रेम पर भी अगर हम देखें तो यहाँ से स्टॉक में एक सपोर्ट है, सपोर्ट लेके शेयर ऊपर गया, फिर यहाँ पर नीचे आया, फिर यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर यहाँ पर आया, तो एक ब्रेकडाउन भी यहाँ पर हमें देखने को मिला। ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक यहाँ पर स्टॉक सस्टेन करके आ सकता है। तो वो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं। बट वही अगर लॉन्ग टर्म के बेसिस पे भी अगर देखें, इन पर्टिकुलर लेवल्स पे एक सपोर्ट आपको दिखेगा, हो सकता है सपोर्ट लेगा या फिर हो सकता है ये ऊपर की ओर ब्रेक करता है। तो गाइज मुझे लगता है कहीं ना कहीं इस रेंज, रेंज के अंदर आपको काफ़ी संभल कर इसमें आप आगे की प्लानिंग करनी चाहिए। और लॉन्ग टर्म के बेसिस पे तो हम पॉजिटिव थे, यहाँ से रिजेक्शन था, यहाँ से रिजेक्शन था, ब्रेकआउट कंफर्म हुआ, स्टॉक सस्टेन कर रहा है, ऊपर की ओर जा सकता है। तो इसे यहाँ पर चीज़ें भी देखने को हमें मिल रही है। So guys HFCL limited की हमने बात की, अब बात करेंगे HSCL की। अब बात करेंगे himadri speciality chemical limited के बारे में।
Himadri speciality chemical limited HSCL chemical sector का छोटा सा शेयर 101.15 रुपीज़ के अराउंड शेयर यहाँ पर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। यहाँ पर अगर बात करें 0.15 पैसे तक की ही बढ़त है। और गैस वही अगर देखें फाइव डेज़ के टाइम फ्रेम पर 15.60 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर शेयर बढ़ गया है 18.23 परसेंट के हिसाब से। और लास्ट सिक्स मंथ की भी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भले ही ये कंसोलिडेट कर रहा हो, पर जैसे ही ब्रेकआउट मिलता है तो शेयर शानदार ऊपर जाएगा। 41.50 रुपीज़ के अराउंड शेयर में ग्रोथ आएगी 69.57 परसेंट के हिसाब से। अब बात करेंगे इसके कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स की। तो इन लेवल्स के बारे में मैं पहले भी डिस्कस कर चुका था। यहाँ पर अगर देखें मैंने क्लियरली कहा था कि इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ पर सपोर्ट था, यहाँ पर जब सपोर्ट लिया था एक अच्छा जंप देखने को मिला था। ऊपर की ओर से एक रिजेक्शन भी है, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन। और गाइस कल के दिन यहाँ पर अगर देखें मंडे के दिन इस पर्टिकुलर लेवल पे अगर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक में एक सौ दस रुपये का टारगेट आप रख लेना, एक शानदार मूव यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक न्यू ईयर रैली हमें देखने को मिल सकती है। और वही अगर बात करें यहाँ पे स्टॉक में अगर देखें ये जो इम्पोर्टेंट लेवल है तो कहीं ना कहीं हमें लग रहा था कि इस लेवल के हिसाब से भी यहाँ पर एक सपोर्ट आ सकता है। और वही आप देख सकते हो यहाँ से शेयर नीचे आता, कंसोलिडेट किया, फिर यहाँ से ऊपर की ओर जा रहा है। सो आने वाले टाइम में स्टॉक अगर देखें तो दो सौ रुपये तक भी यहाँ पर जा सकता है। पहले इस पर्टिकुलर लेवल पे इसने कंसोलिडेट किया था, ब्रेकआउट मिला, सस्टेन करके ऊपर जा रहा है, थोड़ा कंसोलिडेट करेगा फिर ऊपर जाएगा। 175 टू वन टू हंड्रेड तक भी ये शेयर में इजी तरीके से हमें एक मोमेंटम देखने को मिलेगा। सो, काफ़ी कुछ बातें कर चुके हैं यहाँ पर H F C L H S C L को लेकर, साथ ही हमने बात की TATA MOTORS. सो गाइज़ यहाँ पर अब Dividend शेयर भी हमने डिस्कस किया है श्रीराम फाइनेंस। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.